Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, अगर आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो इसका मतलब आप polytechnic में काउंसलिंग कराने के इच्छुक हैं और तभी आप जो है वो ये वीडियो देख रहे हैं। मैं इस वीडियो में आपको क्या बताऊंगा ये मैं पहले ही बता देता हूँ। आप लोग असल में जब सीटें अपनी Lock करते हैं, Choice Lock करते हैं, तो उस समय कुछ बिना सोचे विचारे कुछ लोग सीटों को क्रम को बदल देते हैं या कम सीटें Lock करते हैं और इस वजह से जो है बाद में प्रॉब्लम आती है। और जब तक बात समझ में आती है कि हमें ये करना था, तब तक जो है वो Choice Lock होकर के और रिजल्ट आ चुका होता है। तो इस वीडियो को अगर आप एक बार ध्यान से देख लेंगे तो आप ये समझ जाएंगे कि हमें अगर अपनी मनपसंद गवर्नमेंट की Seat प्राप्त करनी है या मनपसंद Branch प्राप्त करनी है, जिसको कि मनपसंद Seat भी कहा है मैंने, तो ऐसे तरीके से Choice Lock करें ताकि आप जो है वो अपनी वो Choice जो चाहते हैं वो आपको आसानी से मिल पाए। तो मेरा नाम विवेक सिंह राठौर है और Amplitude Studies 2.0 में मैं आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर आप कोई Seat सोचे बैठे हैं या कोई Branch सोचे बैठे हैं तो उस हिसाब से कैसे Choice Lock करेंगे वो चीज़ हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं। सबसे पहले तो आप अपनी Rank को देखेंगे। आपकी Rank अगर 100, 200, 500, 1000 इस, इस तरह से Rank आती है तो इसका मतलब आपकी Rank बहुत अच्छी है और आपको जो है वो 10-12 college या 10-12 Trade भरने से ही आपका जो है वो मनपसंद Seat आपको मिल जाएगी। केवल ऑर्डर का ध्यान रखना है, वो हम अभी आपको आगे बताते हैं। लेकिन अगर आपकी Rank जो है वो इससे ज़्यादा होती है, मान लिया 15,000, 20,000, तो फिर आपके जो द्वारा सेलेक्ट किए गए जो ट्रेड्स हैं, जो कॉलेजेस हैं, उनकी संख्या फिर आपको बढ़ानी पड़ेगी, ताकि अगर मान लिया पहली ना मिले तो दूसरी मिले, दूसरी ना मिले तो तीसरी मिले, तीसरी ना मिले तो चौथी, पांचवी, ऐसे करते करते। और देखिए, समय का और साल का कोई भरोसा नहीं रहता। आप ये मत सोचिए कि पिछले साल इतने पे गया था तो मैं इतने ही पे भरता हूँ Seat तो मुझे मिल जाएगी। इस साल क्या सिचुएशन है, क्या किस तरह से बच्चों की Rank आई है, किस तरह से बढ़ी है, नहीं बढ़ी है, तो ये सिचुएशन जो है ईयर टू ईयर डिपेंड करती है। तो एहतियात में आपके, क्योंकि Choice Lock करने का कोई ना तो पैसा जा रहा है ना कोई इसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा मेहनत लग रही है, आपको बस अपने सिस्टम पे या मोबाइल पे सेलेक्ट करनी होती है Choice. तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा Choice भरेंगे और सोच समझ के भरेंगे, क्रमानुसार भरेंगे, जिसकी बात मैं आगे अभी करूंगा आपको। तो इसलिए जो है वो ये पॉइंट जो है कितनी Rank है ये आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आप अपनी Rank के हिसाब से जो है, अगर मान लीजिए सपोज किसी की 1 लाख Rank है तो 1 लाख Rank होने का मतलब है कि आपको जो है लगभग लगभग 70 से 80 से 100 college तक भर देने चाहिए अगर 1 लाख से ऊपर Rank है, या 150 200 तक भी पहुंच जाए आपको। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको अगर सारी सीटें नहीं मिली 100 तक की या जो 80 तक की भरी हैं तो कोई ना कोई Seat तो आपकी फंस जाएगी जा करके। तो इसलिए Rank के हिसाब से Choice भरना बहुत ज़रूरी होता है। नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि कोई चाहता है कि मैं केवल अपने ही शहर में भर करूँगा polytechnic, और वो अपने ही ज़िले के एक college की 4 सीटें Lock कर देता है, बस 4 Branch Trade Lock कर देता है, और पता लगता है कि उसका पहली काउंसलिंग में नाम ही नहीं आया। उसके बाद वो फिर नेक्स्ट round में जाता है तो सीटें कम हो चुकी होती हैं, तो बाद में कंडीशन जो है वो और ज़्यादा पैथेटिक हो चुकी होती है। तो इसलिए अपनी Rank के हिसाब से जो है आप इस पर ज़रूर काम करें। तो ये चीज़ जो है वो इसमें आपको बतानी थी मुझे। दूसरी बात जो आती है जिसके बारे में आपको सोचना है कि कितनी दूर तक आप जा सकते हैं या आपके घर वाले जो है वो कितना दूर तक अलाउ करते हैं आपको जाने के लिए। इसमें भी आप सोच लीजिए, Seat नहीं मिलती है फिर लोग सोचते हैं कि कुछ भी मिल जाए मैं इतनी दूर तक भी चला जाऊंगा, ये मिल जाती Seat तो मैं इतनी दूर तक भी चला जाऊंगा, कर कैसे ना कैसे करना ही है मुझे polytechnic. तो ये सब बातें जो है अगर आपको बाद में दिमाग में आ सकती हैं तो कृपया उनको पहले ही अपने दिमाग में ले आएँ कि आपकी रेंज कहाँ तक है। जैसे मान लीजिए सपोज़ करो मैं बरेली का रहने वाला हूँ तो मैं बरेली का ही एग्जांपल देता हूँ। तो बरेली के एक तरफ जो है वो मुरादाबाद है, रामपुर है, मुरादाबाद है, दूसरी तरफ अगर देखें तो बदायूं है, तीसरी तरफ देखें अगर हम तो शाहजहाँपुर है, चौथी तरफ अगर हम देखें तो पीलीभीत है, पूरनपुर है। तो अगर मान लीजिए सपोज़ करिए हमारे घर वाले जो है वो इतने एरिया में भेज सकते हैं, इससे दूर भेजेंगे ही नहीं, तो फिर उस केस में आपकी Choice लिमिटेड हो जाती है इन्हीं कॉलेजेस की जो है वो पहले मनपसंद Seat, फिर उसके बाद और दूसरी दूसरी Seat, इस तरह से जो है आप भरते चले जाएं। लेकिन अगर रेंज बढ़ा सकते हैं, शाहजहाँपुर के बाद हरदोई तक, लखनऊ तक जा सकते हैं, मुरादाबाद के बाद आप उधर बिजनौर तक भी जा सकते हैं, और इधर पीलीभीत के बाद पूरनपुर वगैरह भी जा सकते हैं, एस पी एन के बाद उधर मोहम्मदी, अलिया सीतापुर, इन कॉलेजेस में भी जा सकते हैं। तो आप ज़रूर ज़रूर अपनी रेंज थोड़ी बढ़ाएं और इतना से भी आगे थोड़ी बढ़ा दें ताकि Seat ज़रूर है वो ज़रूर आपको मिल जाए, क्योंकि एक बार जब रिज़ल्ट आ जाता है और नहीं Seat मिलती है तो दोबारा फिर उसी college में मिलने के चांसेस जो हैं वो फिर डिपेंड करते हैं कि कैसी Seat भरी कैसी नहीं भरी। तो ये चीज़ जो है वो आप जो है वो थोड़ा सा ध्यान रखें कि कितनी दूर तक जा सकते हैं, ये डिसाइड करके ही Choice Lock करें। तीसरा होता है कौन कौन सी Branch चाहिए आपको, ठीक है ना। किसी किसी के मन में होता है कि मुझे Electrical ही चाहिए, किसी के मन में होता है मुझे Mechanical ही चाहिए, किसी के मन में होता है मुझे Civil चाहिए, किसी के मन में होता है मुझे इन तीनों में से कुछ मिल जाए। कुछ केमिकल के लिए ही होते हैं, उनके भाई बहन पढ़ते हैं, वो बताते हैं कि हाँ केमिकल में स्कोप अच्छा है, कुछ टेक्सटाइल चाहते हैं, कुछ ये चाहते हैं। तो ये अपने दिमाग में जो है आप पहले से ही भर लें कि आपको कौन सी Branch चाहिए और उस हिसाब से फिर Choice सिलेक्शन करें। तो जब आपने ये तीन बातें डिसाइड कर ली हैं, और कुछ लोग ये भी चाहते हैं कि हमें इसी शहर में रहना है, चाहे हमें प्राइवेट भी मिल जाए, तो फिर आप प्राइवेट कॉलेजेस को भी भर सकते हैं, एडेड college को भी भर सकते हैं। तो अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये इस तरह से जब आपने तीन चीज़ें डिसाइड कर ली, फिर आप जो है वो अपनी Choice Lock कैसे करेंगे। तो जैसे मान लिया सपोज़ करिए मैं बरेली का रहने वाला हूँ और मैं बरेली college में भी, बरेली में भी अगर आप देखेंगे तो बरेली का polytechnic है, फिर बहेड़ी का polytechnic है, आसपास रामपुर का polytechnic है, बदायूं का polytechnic है, जो नज़दीक है। एक क्रमानुसार लिस्ट बना लें कि कौन ज़्यादा पास पड़ेगा आपके घर से, कौन ज़्यादा दूर पड़ेगा, और उस हिसाब से जो है वो कार्य करें।
अब जैसे आपके दिमाग में यह है कि हम जो है वो Electrical Branch ही मान लिया सपोज लेना चाहते हैं, तो Electrical अगर Branch लेना चाहते हैं तो फिर आप देखेंगे कि बरेली वाले polytechnic में Electrical है तो उसे पहला ऑप्शन बनाएँगे जो सबसे नज़दीक है आपके। उसके बाद आपने देखा कि बहेड़ी वाला नज़दीक है तो दूसरे नंबर पे बहेड़ी का Electrical आप सेलेक्ट करेंगे, ये बहेड़ी का Electrical हो गया जा करके। उसके बाद आपने देखा कि उसके पास हमारा बदायूं पड़ता है तो आप तीसरा बदायूं के में अगर Electrical है तो उसका Electrical अगर है मान लीजिए, ये तो देखना पड़ेगा आपको। इस तरह से आप जो मनपसंद Branch है उसके सारे college भर देंगे जहाँ तक आप जितनी दूरी तक सोचते हैं कि मेरे घर वाले मुझे भेज देंगे। ये ऑर्डर होना चाहिए Branch वाइज, तब दूरी के हिसाब से आपको सेलेक्ट करना है। ऐसा नहीं है कि बरेली के Electrical भी भर दिया, नंबर दो पे आपने बरेली का Civil भी भर दिया, तो अगर आप पहले वाले में नहीं आए दूसरे वाले में आए तो आपको Civil मिल जाएगी, फिर आप कहोगे मुझे Electrical चाहिए थी, ये Civil कैसे मिल गई, मैं नहीं लेना चाहता ये। तो इसलिए आप जो है वो इस क्रम को ध्यान से समझें। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य यही है कि कई बार मैंने देखा है कि बच्चे कहते हैं कि हमने ये Choice भरी थी लेकिन हमें ये नहीं चाहिए, ये हमने ये हमें चाहिए नहीं थी लेकिन हमने भर दी थी, वो ऊपर क्रम था। तो इसलिए क्रम को जो है ऊपर नीचे करने का जो है ऑप्शन आपको उसमें साइट पे भी मिलता है, तो इसलिए आप उसमें को उसका भरपूर फायदा उठाएँ और जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ उसी प्रकार से जो है वो आप जो है वो डिस्टेंस सेलेक्ट करें या कॉलेजेस सेलेक्ट करें। आप ध्यान में रखें दूरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या Branch ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर दूरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप बरेली के ही सारे college Trade सेलेक्ट करेंगे पहले, फिर दूसरे college के सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके लिए Branch ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उस केस में आप बरेली का Electrical, फिर सबका Electrical Electrical निपटाते हुए फिर आपको मान लीजिए दूसरे नंबर पे केमिकल चाहिए तो फिर सारे सारे के जहाँ जहाँ तक केमिकल है, या फिर उसके बाद आपको चाहिए मान लिया सपोज करिए Mechanical, तो फिर Mechanical. तो Branch या दूरी क्या आपकी प्रायोरिटी में है वो आप सोचते हुए तब इस तरह से जब Choice Lock करेंगे तो आपको जो है वो आ, कोई भी Seat मिलेगी तो आपके मनपसंद के हिसाब से मिल जाएगी और आपको रिग्रेट नहीं होगा, आपको जो है वो पछतावा आपके दिमाग में नहीं होगा जब। तो ये तरीका था जिस हिसाब से आपको Choice Lock करनी है। Rank के हिसाब से आप, आप लिस्ट बढ़ाते जाएँगे, दूरी, Rank और साथ ही साथ आपकी Branch सिलेक्शन क्या है, Branch कौन सी पसंद है। मैं यहाँ पे ये भी बता दूँ कि कई लोग लिस्ट बनाए रखते हैं कई जगह पे कि सबसे टॉप college या सबसे टॉप Branch ये है, तो ठीक है, वो भी अपनी जगह पे सही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी में ज़्यादा नौकरी की संभावना है और किसी में कम नौकरी की संभावना है। जो Branch जितनी कम है तो उसमें अगर नौकरी कम है तो बच्चे भी कम है उसी हिसाब से, और जो Branch जिनको कहा जाता है कि ये पहले नंबर पे लेंगे और उनके उनकी जो है वो बच्चे भी ज़्यादा रहते हैं तो नौकरी के ऑप्शन भी ज़्यादा रहते हैं, तो कंपटीशन कुल मिला के उसी रे, रेशियो में हो जाता है, वो बैलेंसिंग वहीं पे हो जाती है। तो इसलिए सारी Branch अच्छी हैं, सारी Branch काम की हैं, आपको हर एक Branch में नौकरी के अवसर पूरे मिलेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। क्योंकि मैं हम जो है ऑब्जर्व करते रहते हैं कई चीज़ों को, कई चीज़ें बोलने लायक होती हैं, बोलते भी हैं कभी-कभी, कई चीज़ें नहीं होती हैं जो समझने लायक होती हैं, तो वो आप किसी भी सीनियर बच्चे से जो जॉब कर रहा है पूछेंगे, हर एक चार से पूछेंगे, चारों अलग अलग तरह के आपको आंसर देंगे। तो इसलिए किसी भी चीज़ को जो है वो आपको बिल्कुल तुच्छ नहीं समझना चाहिए या उसमें डिफरेंस नहीं करना चाहिए कि इस तरह से है। जिन ब्रांचेज में ज़्यादा जो पॉपुलर है उनमें कंपटीशन भी उसी लायक उतना ज़्यादा भी है। तो मुझे लगता है कि सारी बातें मैंने इसमें क्लियर कर दी हैं। जी एच के ये वीडियो केवल Choice सिलेक्शन के लिए है कि Choice सिलेक्शन प्रॉपरली किस प्रकार किया जाए ताकि आपको सीट्स मिलने के बाद आपको मन में पछतावा न रहे। तो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद करेंगे कि आपको वीडियो अच्छा लगेगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में शेयर करें ताकि जो काउंसलिंग में आने वाली समस्याएं हैं कि कम से कम अपनी तरफ से Choice Lock में गलती ना हो, बाकी तो Rank के हिसाब से जो Seat मिलेगी वो तो आपको संतोष करना ही पड़ेगा। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।